दोस्तों नमस्कार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता लगातार बढ़ती ही चली जा रही है और देश के 100 सबसे ज्यादा शक्तिशाली लोगों की लिस्ट में नंबर वन पर वो बने हुए हैं। इस लिस्ट में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के अलावा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, मोहन भागवत, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव का नाम भी शामिल है। इंडियन एक्सप्रेस की ओर से जारी की गई 100 सबसे शक्तिशाली लोगों की लिस्ट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दोस्तों नंबर वन पर जो है बने हुए हैं। कोरोना महामारी से पैदा हुए संकट और उसके जो है लिए लगने वाली वैक्सीन का प्रबंधन, विधानसभा चुनाव में भाजपा की मजबूत होती स्थिति से पीएम मोदी की छवि में निखार आया है, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। इसके अलावा हाल ही में युद्धग्रस्त यूक्रेन से बाईस हजार से अधिक युवा भारतीयों को एयरलिफ्ट करके स्वदेश लाने में प्रधानमंत्री मोदी सबसे वास्तविक नेता के रूप में जो है निखर के सामने आए हैं। शक्तिशाली लोगों की लिस्ट में पीएम मोदी के बाद में दूसरे नंबर पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह हैं। वहीं इस लिस्ट में दोस्तों तीसरे नंबर पर आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत और चौथे नंबर पर भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा मौजूद हैं। छियानवे बिलियन डॉलर फोर्ब्स के मुताबिक की जो कुल संपत्ति के साथ में सबसे अमीर भारतीय mukesh ambani सबसे शक्तिशाली लोगों की लिस्ट में पांचवें स्थान पर जो है बने हुए हैं। हाल ही में संपन्न हुए उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में शानदार जीत दर्ज करने वाले योगी आदित्यनाथ 100 सबसे शक्तिशाली लोगों की लिस्ट में दोस्तों छठे स्थान पर मौजूद हैं। सीएम योगी के बाद इस लिस्ट में सातवें नंबर पर गौतम अडानी, आठवें नंबर पर राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल, नौवें नंबर पर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और दसवें नंबर पर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन मौजूद हैं। सौ सबसे शक्तिशाली लोगों की लिस्ट में पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का नाम भी शामिल है, जो कि ग्यारहवें स्थान पर बनी हुई हैं। वहीं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह तेरहवें स्थान पर, uddhav thackeray सोलहवें स्थान पर, sharad pawar सत्रहवें स्थान पर, सोनिया गांधी सत्ताईसवें, राहुल गांधी जो कि इक्यानवे स्थान पर हैं और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव छप्पनवें स्थान पर हैं। अब दोस्तों जो ये 100 सबसे ज़्यादा शक्तिशाली जो है नेताओं की जो सूची जारी की गई है इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक, उसमें ये हमें समझने वाली बात है कि अगर हम केंद्रीय नेतृत्व को थोड़ी देर के लिए छोड़ दें, नरेंद्र मोदी हो गए, निर्मला सीतारमन हो गए और जो दूसरे तमाम पॉलिटिशियन हैं, यहाँ पर समझने वाली बात है कि पूरे जितने भी स्टेट्स हैं कंट्री में, उसमें सबसे ज़्यादा शक्तिशाली, लोकप्रिय, सबसे ज़्यादा पसंद किए जाने वाले जो नेता हैं वो योगी आदित्यनाथ उभर करके सामने आ रहे हैं। यानी कि ये कह सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा चेहरा मिल चुका है, क्योंकि सारे स्टेट्स के जो है सबसे ऊपर योगी आदित्यनाथ की जो छवि है वो बरकरार है, उनका जो नंबर है वो बरकरार है और योगी आदित्यनाथ को छठवें स्थान पर रखा गया है। तो ऐसे में जो लगातार इस तरीके की बातें राजनीतिक गलियारों में आपने सुनी होंगी कि pm modi के बाद में जो है योगी भी प्रधानमंत्री के दावेदार हो सकते हैं। तो मैं यहाँ पर जो है लोगों को करेक्ट करना चाहूँगा जो कि अक्सर इस बात का जिक्र करते हैं, उसमें सख्ते लगा देते हैं। यकीनन तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बाद में अगर कोई चेहरा है देश का प्रधानमंत्री के लिए, तो मुझे लगता है कि योगी आदित्यनाथ से बेहतर कोई भी विकल्प नहीं हो सकता। उत्तर प्रदेश के चुनाव की बात हो या फिर आप उनकी लीडरशिप पर अगर ओवरऑल नज़र डालेंगे तो योगी आदित्यनाथ एक अलग दरअसल भीड़ से खड़े हुए जो है पॉलिटिशियन दिखाई देते हैं और वाकई में उनमें जो है गुणवत्ता है कि वो इस देश को आसानी से चला सकें। तो ये कहीं ना कहीं जो तकरीबन दोस्तों टॉप टेन जो मैं कहूँगा कि जो जगह हैं उन पर लगातार भारतीय जनता पार्टी के नेता बने हुए हैं। उन्होंने टॉप टेन जो पावरफुल और लोकप्रिय पॉलिटिशियन की जो बात कही जा रही है उस पर वो बने हुए हैं। तो वाकई में ये भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है। और वहीं जो सबसे फसड्डी नंबर पर जो है राहुल गांधी, सोनिया गांधी, अखिलेश यादव जैसे नेता पहुंच चुके हैं, मुझे लगता है कि उन्हें जो है अपने राजनीतिक जो है लेवल पर काम करने की ज़रूरत है। और जैसा कि कहा जाता है कि अगर किसी भी लोकतंत्र की मजबूती के लिए उस देश का विपक्ष जो है मजबूत होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन यहाँ पर तो विपक्ष विलुप्त होता चला जा रहा है, क्योंकि विपक्ष को यहाँ पर देश की नहीं पड़ी, उन्हें लूटने की पड़ी है, उन्हें जो है आ, वसूली करवाने की पड़ी है, पुलिस का गलत तरीके से इस्तेमाल करने की पड़ी है, अपनी जेबें भरने की पड़ी है। तो लोकतंत्र की मजबूती जो है विपक्ष कैसे चाह सकता है। बहरहाल जो दोस्तों मोदी और योगी ने जो है गजब कर दिया और कहीं ना कहीं कांग्रेस जो है विलुप्त होती चली जा रही है, कांग्रेस की लंका लग चुकी है। इस पर आपकी जो भी राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया अपडेट लेकर आऊँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।